हेलो दोस्तों तुम लोग बात कर रहे थे NCRT बुक्स के बारे में तो अभी तक हम लोग कक्छा छटवी की कख्छा साथवी कख्छा आठवी की सभी बुक्स हम देख चुके हैं जो हमारे लिए इसे विल सर्विस के लिए जरूरी होती हैं ठीका कख्छा साथवी कख्छा इन से सम्मंदीत आपके जितने भी लेक्चर वने हुए हैं जितने भी क्लास ले गए हैं वो NCRT किताबों का फूर्ण कवरेज के नाम से जो आपकी फिलेलेश्ट सूच है उसी में चेप्टर भाई चेप्टर लेग हुए हैं ठीक है और आप एक ही क्लास में पूरी बुक् से जाकर देखें इसमें एक ही क्लास में पूरी एक क्लास में ठीक है तो जो भी सूटिबल लगे आपको अच्छा लगे वो कल सकते हैं तो कख्छा आट भी तक कि आपी पूरी वो जो हमारे लिए जरूरी थी सिविल सर्विस लिए हम कम्पिलीट कर चुके हैं अब हमें बात करनी है क्ष्ण नौवी की तो नौवी में हमें देखना है पांच वो कौन-कौन से लोगतांत्रिक राजनीटी फष्ट समकारीन भारत फष्ट अर्थ सास्त भारत और समकारीन बेस फष्ट और पांच भी विग्यम तो आज की इस एक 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 अच्छा नौवी की आखिवी किताब है लोगतांत्रिक राजनीटी एक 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 अच्छा नौवी के लिए याद रखे तो चलिए सबसे पहले इसमें हम लोग देख लेते हैं कि आखित पढ़ना क्या कहा हैं याद रखिए टायम बेकार मत कीजिए बिना जही है कि टाइम परबात करने से अच्छा है कि पहले एंची याइट को पढ़ लें क्योंकि उसके बिना कुछ भी नहीं है कि हो सकता है स्टेट पी-स तो आप निकाल दो है लेकिन सिविल सर्वेस निकाल दो बिल्कुल भी मुंकिन नहीं है, बिना NCEIT के, NCEIT, सिविल सर्विस के लिए आपके राम माड़े, राम माड़ समझ रहे हो, तो यह आपकी विसह सुची, क्या है विसह सुची, तो इसमें बात करेंगे एक अध्याय में देखेंगे लोकतंत क्या है, एक अध्याय, फर्ष्ट अध्याय हमारा ए होगा, अध्याय दो में हम बात करेंगे सम्मिधान निर्मार, अध्याय तीन में चुनावी विराजनीति, अध्याय चार में संस्थाओं का कामकार, अध्याय पांच में लोकतंत्रिक अधिकार, क्या देखेंगे, लोकतंत्रिक अधिकार, तो ये पांच आपकी अध्याय होंगे, टिया, चेप्टर इवर, बाई चेप्टर हम लोग इन्हें खितम करेंगे, देख लीजे भारत का सम्मिधान, उद्देशिका, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण त्रिवुत संपन, समाजवादी, पंतनिर्पेक्ष, लोकतान, त्रात्मक, गड़राज बनाने के लिए, तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजविक आर्थिक और राजनितिक नियाये, विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धरम और उपासना की सुदंता, इतिष्ठा और आउसर की संता प्राप्त कराने के लिए, तथा उन सम्मे ब्यक्ति की गरिमा, यानि की राष्ट की एकता और खंडता कुर्शोनिश्यत करने वाली बंदूता वढ़ाने के लिए, दर्ड संकल्प होकर, अपनी इस समिधान सबाब में, आज तारीख 26 नवंबर 1949 को, इदद द्वारां इस समिधान को अंगिकेत, अध समार्पित करते हैं, जैसा कि आपको पता होगा, कि 26 नवंबर 1949 को, कुछ प्रावधान इसके लागु कर दिये गए थी, समिधान के, संपूर्ण रूप से आपका, 26 जनवरी 1950 को लागु होगा, याद रखना है था, तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगी, पहला दिया होगा लोगतंद क्या लोगतंद क्यों?